Covid के बाद सबसे बड़ी चुनौती एक इंडिविजुअल के सामने और एक देश के सामने यही है कि कैसे अपनी ज़िंदगी को वापस पटरी पर लाया जाए। और ज़िंदगी की गाड़ी अर्थव्यवस्था की पटरी पर दौड़ती है, वो एक इंडिविजुअल हो या एक देश। यहाँ केंद्र की तरफ से, केंद्र सरकार की तरफ से स्पष्ट किया जा रहा है कि हम आने वाले दिनों में सकारात्मक माहौल की उम्मीद कर सकते हैं अर्थव्यवस्था के हिसाब से। वो इसलिए क्योंकि पब्लिक एक्सपेंडिचर वो भी इंफ्रास्ट्रक्चर में रुका नहीं तब भी जब कोविड पीरियड चल रहा था। और अगर इंफ्रास्ट्रक्चर को लगातार बढ़ाया जाता है तो ये दो तरीके से काम करता है। आने वाले दिनों में निवेशकों के लिए एक बेहतर माहौल जनरेट करता है। एक माल बनाने वाला हो या एक किसान हो जिसको माल अपना एक जगह से दूसरी जगह ले जाना है, इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बेहतर होता है, कोई बिजनेसमैन है, कोई उद्यमी है, कोई किसान है या कोई ऐसा व्यक्ति जिसको ट्रैवल करके काम से एक जगह से दूसरी जगह जाना है, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर है तो ये बहुत आसानी से होता है। इंफ्रास्ट्रक्चर में एक तो इस लिहाज से पुश मिलता है इकोनॉमी को, और दूसरा जब इंफ्रास्ट्रक्चर के काम हो रहे होते हैं तो रोजगार के बहुत सारे मौके पैदा होते हैं। केंद्रीय मंत्री Nitin Gadkari, उन्होंने खासतौर से इस बात का हवाला दिया कि हमने किस तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर पर जोर दिया है। इसको इस बात से समझा जा सकता है कि इस वर्ष सड़क बनाने की एक दिन की जो रफ्तार है वो करीब साढ़े छब्बीस किलोमीटर एक दिन में औसतन पहुंच गई है। यही पहले छब्बीस किलोमीटर पिछले वर्ष में छब्बीस किलोमीटर थी। मतलब एक दिन में छब्बीस किलोमीटर हाईवेज बनाए जा रहे थे, वो अब साढ़े छब्बीस किलोमीटर हो रहे हैं, तब जबकि कोरोना की वजह से काम लगभग तमाम जगहों पर एक तरीके से रुका हुआ था। और अब जिस रफ्तार से काम आगे बढ़ रहा है, उन्होंने ये बताया कि आठ जनवरी से अट्ठारह जनवरी तक के अगर आप आंकड़े ले लें तो हमने पाँच सौ सैंतालीस किलोमीटर हाईवेज का निर्माण इन दस दिनों में किया है। उस हिसाब से अगर आप देखें तो वो ये कह रहे हैं कि अब बहुत जल्द हम साल भर के भीतर अगर औसत निकालेंगे तो एक दिन में चालीस किलोमीटर सड़कें बनाने का हमारा औसत आ जाएगा। उन्होंने ये भी कहा कि जब किसी ज़माने में जब मैं ये बात कहा करता था कि हम एक दिन में चालीस किलोमीटर सड़क बना लेंगे तो लोग हंसते थे, लेकिन अब बहुत जल्दी ये मुमकिन होने वाला है। सड़क की बात तो उन्होंने की ही, इंफ्रास्ट्रक्चर में एक दूसरा महत्वपूर्ण पहलू रेलवेज का भी है। रेलवेज के हिसाब से भी उन्होंने कुछ आंकड़े बताए, जो जिन आंकड़ों की जुबानी हमको आ, सच्चाई समझने की कोशिश करना चाहिए। उन्होंने ये बताया कि आ, माल ढुलाई के हिसाब से हम एक महीने में एक सौ तीन मिलियन टन ढुलाई अभी कर रहे हैं और अभी तक का जो रिकॉर्ड है वो एक सौ उन्नीस दशमलव सात मिलियन टन का है, जो मार्च दो हज़ार अठारह में बनाया गया था, और बहुत जल्द हम उस रिकॉर्ड को तोड़ देंगे।
इसका मतलब यह है कि माल ढुलाई की रफ्तार बहुत तेज़ी से बढ़ेगी। उन्होंने ये कहा कि माल ढुलाई के लिए हमने विशेष तरीके के इस दौरान प्रयास भी किए, उन कमोडिटीज़ को भी हमने इसमें शामिल किया जो अमूमन रेलवेज़ के ज़रिए ढोई नहीं जाती थी, और उसके लिए हमने ये किया कि इस दौरान हमने जो अतिरिक्त सरचार्ज लगता था उसको कम किया। मतलब भाड़े में ऐसी व्यवस्था की कि वो लोग जो रेलवेज़ के ज़रिए अपने माल की ढुलाई करना चाहते हैं वो प्रोत्साहित हों और रेलवे का इसके लिए इस्तेमाल करें। उन्होंने ये भी बताया कि अगर यही रफ्तार रही तो हम एक साल में बारह सौ मिलियन टन को टारगेट कर सकते हैं। हालांकि उन्होंने ये बताया कि अभी अभी तक हम इस वित्त वर्ष में जो हमारी माल ढुलाई हुई है वो करीब नौ सौ बहत्तर मिलियन टन की हुई है। तो अगर माल ढुलाई रेलवेज के जरिए बढ़ती है तो जाहिर है उसकी आमदनी बढ़ेगी, आमदनी बढ़ेगी तो आने वाले दिनों में उसको जो आ, सरकार से बजटीय सहायता लेनी पड़ती है वो बंद होगी। उन्होंने ये भी बताया कि तिरानवे हज़ार करोड़ रुपए अभी तक जनरेट किए जा चुके हैं रेलवेज के ज़रिए रेवेन्यू के तौर पर। और ये भी कहा कि आने वाले दिनों में, हालांकि अभी पिछले साल की तुलना में अगर कंपेयर करें तो अभी कुछ जो यात्री गाड़ियां हैं वो चलनी शुरू हुई थी, कोरोना के समय यात्री गाड़ियों को बंद करना पड़ा था, लेकिन अब सत्तर फीसदी यात्री गाड़ियां वापस काम करने लगी हैं। पिछले वर्ष के इसी साल के मुकाबले अगर देखें तो नौ हज़ार करोड़ रुपए यात्री जो किराया है उस हिसाब से कम दिखाई दे रहे हैं, लेकिन बहुत जल्द हम इसको ठीक कर लेंगे और इस हिसाब से भी रेवेन्यू बढ़ेगी। तो ये दो अहम मुद्दे, सड़कों पर निवेश, सड़कों को तेजी से बनाया जाना, रेलवे के जरिए तेजी से माल ढुलाई और रेलवेज के जरिए लोगों को इधर से एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए और बेहतर सुविधाएं और बेहतर रफ्तार, ये कुल मिलाकर गेम चेंजर साबित हो सकती है। न सिर्फ इस लिहाज से कि बहुत तेजी के साथ वो काम जो विकास के लिए ज़रूरी है वो किए जा सकेंगे, बल्कि इससे एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, लोगों के पास पैसे आएंगे, वो पैसे खर्च करेंगे, उनकी उनकी जो परचेजिंग पावर है वो बढ़ेगी और इस तरीके से इकॉनमी को एक फिलिप मिलेगा, एक इम्पेटस मिलेगा। आप देख रहे थे बातें विशेष और मैं हूं दिनेश, जैसा आप जानते हैं, लेकिन अभी चाहिए आज्ञा। और मेरे साथ जो कैमरे के जरिए आप तक मुझे पहुंचा रहे हैं वो हैं मेरे मित्र सावन, तो उनका भी धन्यवाद करते हैं और फिलहाल आज्ञा लेते हैं।